मोदी सरकार के खिलाफ दिल्ली की सड़कों पर उतरे हजारों किसान। रामलीला मैदान से संसद तक किसान और मजदूर कर रहे हैं हल्ला बोल। जी हां, आजाद भारत में ऐसा पहली बार हो रहा है कि सरकार के खिलाफ आयोजित रैली में किसान और मजदूर दोनों एकजुट होकर हिस्सा ले रहे हैं। आज की चर्चा इसी आंदोलन पर है। महंगाई, न्यूनतम भत्ता, कर्ज माफी समेत कई बड़े मुद्दों को लेकर देश के किसान आज राजधानी दिल्ली की सड़कों पर मोदी सरकार के खिलाफ हल्ला बोल रहे हैं। बुधवार सुबह किसानों का ये मोर्चा रामलीला मैदान से शुरू होकर संसद की तरफ पहुंचा। इस प्रदर्शन में देश भर से आए किसान एकत्र हुए हैं। यहां तक कि बाढ़ प्रभावित केरल के किसान भी प्रदर्शन कर रहे हैं। वाम दलों के समर्थन वाले किसान भी मजदूर संगठनों की तरफ से आयोजन इस रैली को मजदूर किसान संघर्ष रैली के नाम से जाना गया है। इस रैली में देश भर से 4 लाख से ज्यादा किसान मजदूरों के दिल्ली में जुटने का दावा किया गया है। किसानों के मार्च के कारण दिल्ली की कई सड़कों पर जाम की स्थिति है। ट्रैफिक पुलिस द्वारा लोगों से मध्य दिल्ली के मुख्य मार्ग खासकर Delhi gate, Ranjit Singh flyover, Jantar Mantar, Minto road, Paharganj road, New Delhi railway station और उसके आसपास जुड़े मार्गों पर ना जाने का मशवरा दिया गया है। इस प्रदर्शन की अगुवाई All India Kissan Mahasabha के द्वारा किया जा रहा है। किसान और मजदूरों की इस महारैली से पहले सीटू और अखिल भारतीय किसान सभा की ओर से अपनी मांगों का चार्टर मोदी सरकार के सामने रखा है। इसमें बीजेपी शासित केंद्र सरकार पर संप्रदाय और किसान मजदूर विरोधी होने का आरोप लगाते हुए आम लोगों को मुहिम के साथ जुड़ने की अपील की गई है। मोदी सरकार के खिलाफ लाई गई इस चार्टर में मांग की गई है कि रोज बढ़ रही सामानों की कीमतों पर लगाम लगाई जाए, खाद्य वितरण प्रणाली की व्यवस्था को ठीक किया जाए, मौजूदा पीढ़ी को उचित रोजगार मिले और सभी मजदूरों के लिए न्यूनतम मजदूरी भत्ता अट्ठारह हजार रुपये प्रति माह तय किया जाए। इसके अलावा कहा गया कि मजदूरों के लिए बने कानून में मजदूर विरोधी बदलाव भी किए जाएं।
और किसानों के लिए Swaminathan Commitee की सिफारिशें भी लागू की जाए। गरीब खेती मजदूर और किसानों का कर्ज माफ किया जाए। साथ ही सरकार से किसानों की मांग है कि खेती में लगे मजदूरों के लिए एक बेहतर कानून बने, हर ग्रामीण इलाके में मनरेगा ठीक तरीके से लागू हो, खाद्य सुरक्षा, स्वास्थ्य, शिक्षा और घर की सुविधा मिले, मजदूरों को ठेकेदारी प्रथा से राहत मिले, जमीन अधिग्रहण से नाम पर मजदूरों से जबरन उनकी जमीन ना छीनी जाए और प्राकृतिक आपदा से पीड़ित गरीबों को उचित राहत मिले। मोर्चे में मौजूद किसानों ने कहा कि चुनाव तो आते जाते हैं, लेकिन सरकार की नीतियां गलत हैं। सरकार को किसानों, मजदूरों और गरीबों को लेकर अपनी नीतियों को बदलना चाहिए। अब ये रैली क्या रंग लाएगी ये तो वक्त बताएगा। Thank you so much. Keep watching Todez for more videos.